दोस्तों, इस वीडियो के अंदर वेदांता की एक बहुत बड़ी अपडेट सहित आठ ऐसे स्टॉक्स बताने जा रहा हूं जिन्होंने यहां पे stock bonus, stock split and dividend announce कर दिया है। मैं हूं आरुष, आप देख रहे हैं FinoMedia By Aarush। आइए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आइए दोस्तों बात करते हैं यहाँ पे हमारे पहले स्टॉक की। तो कंपनी का नाम है नैटको फार्मा लिमिटेड। इस कंपनी का स्टॉक प्राइस 792 रुपीस के ऊपर में चल रहा है एंड कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है 1.25 रुपीस का। हर एक स्टॉक के ऊपर में आपको एक रुपये पच्चीस पैसे का डिविडेंड दिया जाएगा एंड इस डिविडेंड को देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो ट्वेंटी फोर्थ ऑफ नवंबर की रहने वाली है। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है एक्सटी ग्लोबल इन्फो। इस कंपनी का स्टॉक प्राइस सिर्फ 48 रुपीस के ऊपर में चल रहा है एंड इस कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है 0.05 रुपीस का, यानी कि हर एक स्टॉक के ऊपर में आपको सिर्फ पांच पैसे का डिविडेंड दिया जाएगा। एंड इस डिविडेंड को देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो भी सेम डे की रहने वाली है, यानी कि ट्वेंटी फोर्थ ऑफ नवंबर की। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है शरत इंडस्ट्रीज लिमिटेड। इस कंपनी का स्टॉक प्राइस 57 रुपीस के ऊपर में चल रहा है एंड इस कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है 0.25 रुपीस का, यानी कि हर एक स्टॉक के ऊपर में आपको 25 पैसे का डिविडेंड दिया जाएगा। इसको भी देने की एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट सेम डे की रहने वाली है, यानी कि ट्वेंटी फोर्थ ऑफ नवंबर की। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है विष्णु सूर्य प्रोजेक्ट्स लिमिटेड। इस कंपनी का स्टॉक प्राइस 207 रुपीस के ऊपर में चल रहा है एंड इस कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है वन रुपीस का, जिसको देने की एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट जो है ट्वेंटी सेकेंड ऑफ नवंबर की रहने वाली है। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है एवेंटल लिमिटेड। इस कंपनी का स्टॉक प्राइस 340 रुपीस के ऊपर में चल रहा है एंड इस कंपनी ने यहाँ पे stock bonus अनाउंस करके रखा है टू इस टू वन के रेशियो से, जिसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी का एक स्टॉक है तो यहाँ पे आपको दो स्टॉक्स एज अ बोनस मिलेंगे। टोटल में जो आपका एक स्टॉक है वो यहाँ पे तीन स्टॉक्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। याद रखिएगा हर एक स्टॉक के ऊपर में आपको दो स्टॉक्स एज अ बोनस दिए जाएंगे एंड इस stock bonus को देने की एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट जो है ट्वेंटी फोर्थ ऑफ नवंबर की रहने वाली है। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है okay play limited. Okay play का जो स्टॉक प्राइस है वो 106 रुपीस के ऊपर में चल रहा है एंड इस कंपनी ने यहाँ पे stock split अनाउंस कर दिया है वन इस टू टेन के रेशियो से, जिसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी का एक स्टॉक है तो आपका जो एक स्टॉक है वो टोटल में 10 स्टॉक्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। बेशक आपके पास में इस कंपनी के जितने भी स्टॉक्स हो, आपका हर एक स्टॉक यहाँ पे 10-10 स्टॉक्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। एंड इस stock split को देने की एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट फिलहाल अपकमिंग में है। जैसे ही कंपनी एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट अनाउंस करेगी मैं आप लोगों को सबसे पहले इंटीमेट कर दूंगा।
अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है ईसैब इंडिया लिमिटेड। इस कंपनी का स्टॉक प्राइस 5877 रुपीस के ऊपर में चल रहा है एंड कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है थर्टी टू रुपीस का, जिसको देने की एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट जो है ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ नवंबर की रहने वाली है। अब आ जाते हैं, बात कर लेते हैं यहाँ पे हमारे अगले एंड लास्ट स्टॉक की। तो कंपनी का नाम है वेदांता। वेदांता की तरफ से एक बहुत बड़ी अपडेट निकल के आ रही है। बेसिकली वेदांता की एक सब्सिडरी कंपनी है जिसका नाम है माल्को एनर्जी एंड माल्को एनर्जी जो कंपनी है वो यहाँ पे अपनी एक नई सब्सिडरी कंपनी बनाने जा रही है जिसका नाम रखा जाएगा वेदांता कॉपर इंटरनेशनल। एंड ये जो वेदांता कॉपर इंटरनेशनल कंपनी है इसका जो यूनिट है वो यहाँ पे सऊदी अरेबिया के अंदर में लगाया जाएगा। एंड वेदांता कॉपर इंटरनेशनल जो है यहाँ पे कॉपर रॉड मैन्युफैक्चरिंग यूनिट लगाने जा रही है सऊदी अरेबिया के अंदर में। ऑल ओवर देखा जाए तो कहीं ना कहीं डायरेक्टली या इनडायरेक्टली आप कह सकते हैं वेदांता की ही कंपनी रहेगी वेदांता कॉपर इंटरनेशनल। एंड आने वाले टाइम में सऊदी अरेबिया से जो भी बिजनेस होता है उनके कॉपर रॉड मैन्युफैक्चरिंग यूनिट के थ्रू वो सब का सब प्रॉफिट यहाँ पे डायरेक्टली या इनडायरेक्टली वेदांता के पास में ही आने वाला है। ऑल ओवर देखा जाए तो काफी अच्छी, काफी पॉजिटिव अपडेट है। छोटे स्केल पे ही सही बैठा अभी भी वेदांता यहाँ पे एक्सपेंशन की तरफ में देख रहा है, जहां जहां यहाँ पे रिक्वायरमेंट्स हैं वहां वहां अपने यूनिट्स को लगा रहा है ताकि वो सारी रिक्वायरमेंट्स को फुलफिल करके एक फुल फ्लेज प्रॉफिटेबल बिजनेस वहां पे बना पाए। तो ये काफी अच्छी बात है कि यहाँ पे वेदांता कॉपर इंटरनेशनल एक नया यूनिट सऊदी अरेबिया के अंदर में लगाया जाएगा वेदांता द्वारा। काफी अच्छी, काफी पॉजिटिव अपडेट निकल के आई है वेदांता की तरफ से काफी लंबे टाइम बाद। एंड इसके अलावा आपको जिस भी स्टॉक को परचेस करना हुआ ताकि यहाँ पे आपको उसके अनाउंसमेंट्स का बेनिफिट मिल पाए तो आपको उन स्टॉक्स को उनकी एक्स डेट से पहले पहले परचेस कर लेना होगा। बाकी इस वीडियो के अंदर में इतना ही। यही आठ स्टॉक्स थे जिन्होंने यहाँ पे stock bonus, stock split and dividend announce किया था। अब अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो वीडियो को जरूर से लाइक कर दीजिएगा, प्लीज इस चैनल को भी जरूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा because Fino media के अंदर आपको ऐसे ही स्टॉक मार्केट से रिलेटेड कंटेंट देखने को मिलता रहेगा। चलिए मिलेंगे किसी और वीडियो के अंदर, टिल then bye.